हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CIVILS EDUCATION में। आज हम लोग इंडियन POLITY का तीसरा टॉपिक करेंगे। इस टॉपिक में हम लोग सीखेंगे कि ये संवैधानिक निकाय क्या होते हैं, सांविधिक निकाय क्या होते हैं या स्टैट्यूटरी बॉडीज़ क्या होती हैं, एग्जीक्यूटिव बॉडीज़ क्या होती हैं, जुडिशियल बॉडीज़ और क्वासी जुडिशियल बॉडीज़, इन सब पे हम लोग चर्चा करेंगे। प्रश्न इस टॉपिक से पूछे जाते हैं और ये सभी एग्जामों के लिए इंपॉर्टेंट है। और इन सभी संस्थाओं के बारे में जाने रहेंगे तो POLITY को पढ़ना थोड़ा सा ईजी हो जाता है। ठीक है, तो इनको एक एक करके हम लोग समझ लेते हैं। पहला निकाय पढ़ेंगे हम लोग संवैधानिक निकाय। हिंदी में संवैधानिक निकाय और इंग्लिश में कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़। इन सभी शब्दों को ठीक से समझना। यहाँ पे आपको संवैधानिक निकाय में एक शब्द दिख रहा है संवैधानिक। यहाँ पे संवैधानिक का मतलब है संविधान, कॉन्स्टिट्यूशन। तो यहाँ से आप लिंक लगा सकते हैं कि ये ऐसी संस्थाएँ होती हैं जिनका गठन संविधान ने ही खुद किया है। संविधान में इनका विशेष रूप से उल्लेख है, आर्टिकल के फॉर्म में उल्लेख है। और जब इन संस्थाओं का जन्म संविधान से ही हुआ है तो ये सारी शक्तियाँ संविधान से ही ड्राइव करती हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी जो होती हैं इनको शक्तियाँ संविधान से ही मिलती हैं। अगर आप इन संस्थाओं में किसी भी तरह का बदलाव करना चाहते हैं तो आपको कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करना पड़ेगा, संवैधानिक संशोधन की आवश्यकता पड़ेगी। क्योंकि इनकी बर्थ प्लेस खुद कॉन्स्टिट्यूशन है, संविधान है, इसलिए ये बहुत पावरफुल संस्थाएँ मानी जाती हैं। ठीक है, संवैधानिक निकाय समझ में आया। इनका गठन संविधान ने खुद किया है, संविधान से ही इनकी शक्तियाँ प्राप्त होती हैं और इनका आर्टिकल के फॉर्म में उल्लेख है। जैसे यहाँ पे देखिए, उदाहरण देखिए तो आपको सब समझ में आ जाएगा। जैसे आप एक संस्था का नाम एजीआई पढ़ते हैं, एक संस्था व्यक्ति भी हो सकती है और खुद संस्था भी हो सकती है। ठीक है, तो इसमें कंफ्यूज मत होना। एजीआई यानी महान्यायवादी, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। क्यों है? क्योंकि इनका उल्लेख संविधान में आर्टिकल के विशेष रूप में उल्लेखित है। आर्टिकल क्षेत्र में पढ़ते हैं ना एजीआई, तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हुई। आप सीएजी के बारे में पढ़ते हैं, कैग के बारे में पढ़ते हैं, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, ये आर्टिकल 148 में है, तो इनका भी उल्लेख संविधान में है, तो ये भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हुई। इलेक्शन कमीशन आर्टिकल 324 में है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी। फाइनेंस कमीशन वित्त आयोग आर्टिकल 280 कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी। इन सब तीनों संस्थाओं के बारे में हम लोगों ने कल के टॉपिक में पढ़ा था, फिर से रिवाइज कर लीजिए। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग यानी national commission for schedule caste article 338 में, तो कौन सी बॉडी हुई? कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हुई। National commission for schedule tribe यानी राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग आर्टिकल तीन सौ अड़तीस ए, तीन सौ अड़तीस ए हो गया, तीन सौ अड़तीस ए ये हो गया, और नेशनल कमीशन फॉर ओबीसी ये आर्टिकल 338 बी। तीन आर्टिकल याद रखा करें, तीन सौ अड़तीस, तीन सौ अड़तीस ए और तीन सौ अड़तीस बी। ये तीनों संस्थाएँ कैसी हैं? कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हैं, संवैधानिक संस्थाएं हैं। संवैधानिक संस्थाएँ तो बहुत हैं, आपको 20-22 मिल जाएंगी, लेकिन यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट है, इन्हीं को देख लेते हैं। यूपीएससी को भी देख सकते हैं आप। स्टेट के जो पब्लिक सर्विस कमीशन है यानी संघ के जो लोक सेवा आयोग हैं और राज्य के जो लोक सेवा आयोग हैं, इनका उल्लेख आर्टिकल 315 से 323 के बीच में है। कौन सी बॉडी हुई? कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हुई।
इसके बारे में मैचिंग में पूछता है, U P P C S R O R O पूछता रहता है। भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए एक विशेष अधिकारी की नियुक्ति होती है आर्टिकल 350 बी के तहत, राष्ट्रपति साहब करते हैं। ठीक है, तो ये खुद एक व्यक्ति है और एक संस्था भी है, तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हो गई। ये इतना कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज में था, समझ में आया। चलिए अब दूसरा टॉपिक पढ़ते हैं हम लोग, स्टैट्यूटरी बॉडी। इन्हीं को सांविधिक निकाय भी बोलते हैं, इन्हीं का दूसरा नाम वैधानिक निकाय भी है और अंग्रेजी में स्टैट्यूटरी बॉडी बोलते हैं। अब यहाँ पे इस शब्द को पकड़ लीजिए, वैधानिक यानी यहाँ पे आप विधान ले लीजिए, ठीक है, विधान। इंग्लिश में विधान का इंग्लिश क्या होता है? स्टैट्यूट, यानी जिन संस्थाओं की उत्पत्ति संसद के विधान के द्वारा हो रही है, संसद के कानून के द्वारा हो रही है, वो सांविधिक निकाय हो जाएंगी, वो वैधानिक निकाय हो जाएंगी, वही स्टैट्यूटरी बॉडी हो जाएंगी। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि इन सभी संस्थाओं का उल्लेख संविधान में नहीं मिलेगा आपको, आर्टिकल के फॉर्म में नहीं मिलेगा आपको। जैसे आप नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल पढ़ते हैं, राष्ट्रीय हरित अधिकरण पढ़ते हो ना, तो इसका कोई आर्टिकल है क्या? किस आर्टिकल में है एनजीटी? कोई आर्टिकल नहीं है, क्योंकि ये संसद के कानून के द्वारा बनाई गई है, संसद के अधिनियम के द्वारा बनाई गई है। तो यहाँ से हम लोगों को एक चीज़ समझ में आ गई, संविधान में इनका कोई उल्लेख नहीं होता है, इसलिए इनको गैर संवैधानिक संस्थाएं बोलते हैं, यानी non constitutional body, non constitutional body बोलते हैं। संसद के एक्ट के द्वारा इनको बनाया जाता है। यहाँ पे हम लोगों ने वैधानिक का मतलब समझ लिया। वैधानिक यानी संसद के विधान, कानून या फिर विधायिका के द्वारा जो संस्थाएं बनाई जाती हैं वो स्टैट्यूटरी बॉडी हैं, वैधानिक निकाय हैं या फिर सांविधिक निकाय हैं। अब इन संस्थाओं की उत्पत्ति कहाँ से हो रही है? संसद के विधान के द्वारा हो रही है, संसद के कानून के द्वारा हो रही है। तो उनको शक्ति कहाँ से मिलेगी? संसद के द्वारा जो विधि बनाई गई है, कानून बनाया गया है, अधिनियम बनाया गया है, इन्हीं के तहत इनको शक्ति मिलेगी। डिफरेंस समझ में आया? अब यहाँ पे एग्जाम्पल देखिए, यहाँ पे सांविधिक संस्थाओं के एग्जाम्पल्स देखिए। जैसे आप सेबी पढ़ते हैं तो सेबी किसी आर्टिकल में है? नहीं है, क्योंकि इनका उल्लेख संविधान में नहीं है, इसलिए ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है। इनकी उत्पत्ति हुई है संसद के द्वारा बनाए गए कानून के द्वारा, जिसका नाम है सेबी एक्ट 1992। तो इसको शक्ति कहाँ से मिलेगी? इसी एक्ट के द्वारा मिलेगी। ऐसे आप नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन पढ़ते हैं, एनएचआरसी, इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है? इसकी उत्पत्ति ह्यूमन राइट प्रोटेक्शन एक्ट 1993 से हुई है। राष्ट्रीय महिला आयोग, ऐसे लगता है जैसे ये संवैधानिक संस्था है, लेकिन संवैधानिक नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है, ये स्टैट्यूटरी बॉडी है, क्योंकि इसकी उत्पत्ति हुई है राष्ट्रीय महिला आयोग 1990 के द्वारा, जो संसद के द्वारा बनाया गया अधिनियम है। क्लियर है? ऐसे ही अल्पसंख्यकों के लिए राष्ट्रीय आयोग, ये कहाँ से आता है? राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग 1992। ये सब क्वेश्चन आपको प्रीलिम में मिलते हैं, किसी न किसी एग्जाम में मिलते रहते हैं। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल पढ़ते हो आप, राष्ट्रीय हरित अधिकरण, उत्पत्ति कब हुई थी? 2010 पढ़ते हो ना। और किस अधिनियम से, किस कानून से, संसद की कौन सी विधि से? एनजीटी एक्ट 2010 से। आप सीवीसी पढ़ते हो, केंद्रीय सतर्कता आयोग, सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर या फिर कमीशन बोल लीजिए, सीवीसी एक्ट 2003 से पावर मिलती है, उत्पत्ति यहीं से हुई है। नाबार्ड आप पढ़ते हो, स्थापना 1982 पढ़ते हो, जन्मस्थली नाबार्ड एक्ट 1981।
इसी तरीके से एक कमीशन और है सीसीआई, यानी कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग। ये कहाँ से अपनी पावर ड्राइव करता है? कंपटीशन एक्ट 2002 से। समझ में आया? तो मैंने यहाँ पे कहीं भी संस्थाओं के ब्रैकेट में आर्टिकल नहीं लिखा है, नहीं लिखा है ना, जैसे हम लोग पहले कर रहे थे, पहले टॉपिक में पढ़ रहे थे। ये देखिए, ये पढ़ रहे थे ना ब्रैकेट में, ये ब्रैकेट में आर्टिकल पढ़ रहे थे, नीचे तो नहीं लिखा। क्यों नहीं लिखा? क्योंकि संविधान में है ही नहीं उनका उल्लेख। यहाँ पे मैंने ब्रैकेट में क्या लिखा? अधिनियम लिखा। हो जाएगा। चलिए जल्दी से पढ़िए अब इनको देखिए। एग्जीक्यूटिव बॉडीज़, हिंदी में बोलते हैं कार्यकारी संस्थाएं। इसका एक और नाम है दूसरा, एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, इसको हिंदी में बोलते हैं संविधानेतर संस्थाएं। अब आप लोग बताइए, भारत में वास्तविक कार्यपालिका कौन है? Council of minister. Council of minister का दूसरा नाम क्या है? सरकार। यही देश पर शासन करते हैं, यानी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर शासन करती है, और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के मुखिया पीएम साहब होते हैं। यानी अगर इनको लगे कोई संस्था की ज़रूरत है तो ये लोग क्या करते हैं, एक एग्जीक्यूटिव रेजोल्यूशन निकालते हैं, कार्यकारी संकल्प निकालते हैं। तब उस एग्जीक्यूटिव रेजोल्यूशन के द्वारा इन संस्थाओं का निर्माण किया जाता है, गठन किया जाता है। यानी इनका उल्लेख ना तो संविधान में है, इसलिए इनको गैर संवैधानिक बोला जा रहा है, और ना ही इनकी उत्पत्ति संसद के किसी अधिनियम के द्वारा हो रही है, विधि के द्वारा हो रही है या फिर कानून के द्वारा हो रही है, ऐसा भी नहीं है। इसलिए इनको गैर सांविधिक बॉडी भी बोलते हैं, नॉन स्टैट्यूटरी भी बोलते हैं। किसी भी संस्था की आप उत्पत्ति देख लीजिए कहाँ से हो रही है, तीन चार चीज़ें तो वैसे ही निकल के आ जाती हैं। ठीक है, समझ में आया? यानी संविधान में उल्लेख नहीं है, ना ही संसद के एक्ट और लॉ द्वारा ये बनाई जाती हैं। इनको कैसे बनाया जाता है? ये सरकार की कार्यवाही के द्वारा बनाई जाती हैं, एग्जीक्यूटिव रेजोल्यूशन के द्वारा बनाई जाती हैं। क्लियर है? हाँ, इतना ज़रूर होता है कि इनको बाद में स्टैट्यूटरी बॉडी में कन्वर्ट किया जा सकता। जैसे एक संस्था है, ये जो संस्था पहले बनी थी वो एग्जीक्यूटिव रेजोल्यूशन से बनी थी, बाद में इसको स्टैट्यूटरी बॉडी में कन्वर्ट कर दिया गया संसद के अधिनियम के द्वारा। इतना क्लियर है? चलिए, जैसे एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हम लोग पढ़ते रहते हैं, एग्जीक्यूटिव बॉडी जो पढ़ते रहते हैं, नीति आयोग के बारे में पढ़ते हैं, एनडीसी के बारे में पढ़ते हैं, राष्ट्रीय विकास परिषद, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, सीबीआई के बारे में पढ़ते हैं। ध्यान रखना, सीबीआई एग्जीक्यूटिव बॉडी है, कार्यकारी संस्था है। भले ही सीबीआई जो पावर ड्राइव करती है वो एक एक्ट के द्वारा करती है, उस एक्ट का नाम है दिल्ली पुलिस स्थापना अधिनियम 1946। इस एक्ट के द्वारा सीबीआई अपनी पावर को प्राप्त करती है, ड्राइव करती है। लेकिन ये जो कानून है वो ब्रिटिश भारत में पारित किया गया था, तो यहाँ पे आपको सीबीआई एक्सेप्शन के रूप में दिखेगा, तो इसको ध्यान रखना, ठीक है। बाकी जुडिशियल बॉडी तो ये तो आसान है, इसको ज़्यादा समझने की ज़रूरत है नहीं। सुप्रीम कोर्ट हुआ, हाई कोर्ट हुआ, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हुआ, ये जुडिशियल बॉडीज़ हैं।
अब यहाँ पे देखिए, इसके बारे में बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वासी जुडिशियल बॉडी यानी अर्ध न्यायिक संस्थाएँ। इसी शब्द को पकड़ लीजिए, इसमें आपको जुडिशियल शब्द भी दिख रहा और क्वासी भी दिख रहा। क्वासी यानी अर्ध, तो यहाँ पे अर्ध जब लिखा ही है तो फिर आधी आधी प्रॉपर्टी मिला दीजिए, काम बन जाएगा आपका। देखिए इसको आसान भाषा में समझते हैं। क्वासी जुडिशियल बॉडी ऐसी होती हैं जिन संस्थाओं के अधिकारी जुडिशियल ऑफिसर नहीं होते हैं, लेकिन जो कार्य करते हैं वो लोग, वो जुडिशियल होता है। नहीं आया समझ में? जैसे जुडिशियल ऑफिसर कौन होते हैं? ये सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, हाई कोर्ट के जज लोग हैं। जज लोगों को जुडिशियल ऑफिसर बोलते हैं। हाई कोर्ट में अगर कोई रजिस्ट्रार है, रिव्यू ऑफिसर है, तो वो जुडिशियल ऑफिसर नहीं है। जुडिशियल ऑफिसर सिर्फ जजेस होते हैं। इन जजेस के अलावा रजिस्ट्रार को भी बोला जा सकता है जुडिशियल ऑफिसर, बशर्ते वो रजिस्ट्रार हायर जुडिशियल सर्विस से आया हो, हायर जुडिशियल सर्विस से। अब आपको यहाँ पर सीखना है, क्वासी जुडिशियल बॉडीज़ ऐसी होती हैं जिस संस्था में ऐसे लोग नहीं बैठे हैं, ठीक है, जुडिशियल ऑफिसर लोग नहीं बैठे हैं, लेकिन इस संस्था में जो काम हो रहा है वो कोर्ट की तरह हो रहा है, न्यायालय की तरह हो रहा है। तो यहाँ पे आधा आधा काम हो गया ना। जैसे फिर से आप एनजीटी का एग्जाम्पल ले लीजिए। एनजीटी क्या है? एनजीटी को आपने स्टैट्यूटरी बॉडी देखा था, अभी सांविधिक संस्था पढ़ा था। सांविधिक संस्था के साथ साथ एक क्वासी जुडिशियल बॉडी भी है, क्योंकि एनजीटी में जो लोग बैठे हैं वो जजेस नहीं बैठे हैं, ठीक है, जस्टिस लोग नहीं बैठे हैं, लेकिन ये जो काम कर रही है संस्था, ये कोर्ट की तरह कर रही है, न्यायालय की तरह कर रही है, अदालत की तरह कर रही है। समझ आया? ये भाई डिसीजन देती है ना, दंड का प्रावधान करती है ना एनजीटी, तो यही तो अदालत के काम है। लेकिन यहाँ पे इन संस्थाओं का जो क्षेत्र है, ज्यूरिडिक्शन है, वो बहुत सीमित होता है। वास्तविक कोर्ट जो है, वास्तविक न्यायालय हैं, उनकी अपेक्षा बहुत कम होता है। इनको तो बस इसलिए बनाया जाता है ताकि वर्कलोड कम हो सके। किन का वर्कलोड? जो ओरिजिनल जुडिशरी है, जो हमारी एकीकृत न्यायपालिका है, उसका वर्कलोड कम हो सके। जैसे एनजीटी में क्या हो रहा है, एनजीटी में पर्यावरण से संबंधित जो मुद्दे हैं वो एनजीटी देख ले रही है। ये मुद्दे वास्तविक कोर्ट में जा ही नहीं रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे जो जज लोग बैठे हैं वो एनवायरनमेंट के एक्सपर्ट नहीं है। तो उन लोगों का जो निर्णय रहेगा पर्यावरण को लेकर वो उतना स्पष्ट रूप से नहीं रहेगा जितना स्पष्ट रूप से एनजीटी कर पाएगी, क्योंकि यहाँ पे एनवायरमेंटलिस्ट रहते हैं। इसी को बोलते हैं डेलीगेशन, जो हम लोगों ने कल पढ़ा था, है ना। काम सौंपा गया है, एनजीटी को काम सौंपा गया है। ये काम किसका कर रही है एनजीटी की? जुडिशरी का कर रही है, सुप्रीम कोर्ट का कर रही है, हाई कोर्ट का कर रही है। क्लियर है? चलिए, तो इन सब संस्थाओं का क्षेत्र सीमित ही होगा। ये क्वासी जुडिशियल बॉडीज़ नया कानून नहीं बना सकते हैं, इनका क्षेत्र जो है वो सीमित रहता है। इनके एग्जाम्पल्स में ट्रिब्यूनल्स जो अधिकरण होते हैं वो होते हैं। जैसे हम लोग एनजीटी के बारे में पढ़ते हैं, आप सेंट्रल सूचना आयोग यानी CIC, central information commission, national human right commission और सेबी, और भी तमाम एग्जाम्पल हैं। आपने एनजीटी को अभी स्टैट्यूटरी बॉडी भी देखा था, सांविधिक बॉडी भी देखा था, आप यहाँ पे क्वासी जुडिशियल भी देख रहे हैं। तो बिल्कुल हो सकता है एक निकाय वैधानिक भी हो सकती है, रेगुलेटरी भी हो सकती है और क्वासी जुडिशियल भी हो सकती है, अर्धन्यायिक भी हो सकती है। ठीक है, जैसे यहाँ पे सेबी है, तो सेबी कैसी है? सांविधिक संस्था है, स्टैट्यूटरी बॉडी है, और ये रेगुलेटर भी है स्टॉक मार्केट का, है ना, तो ये रेगुलेटर भी हो गया और साथ में क्वासी जुडिशियल बॉडी भी है। ठीक है, इन सभी को ठीक से समझ पाए, अंतर समझ में आया ठीक से? चलिए चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत शुक्रिया।